UTTAR PRADESH में होने वाले निकाय चुनाव को लेकर दिल्ली से लेकर लखनऊ तक भारतीय जनता पार्टी मंथन कर रही है और इसी पर बातचीत के लिए हमारे साथ UTTAR PRADESH के ऊर्जा राज्य मंत्री Somendra Tomar मौजूद हैं। सर, निकाय चुनाव को लेकर महामंथन जारी है, दिल्ली में भी बैठक में चर्चा हुई, लखनऊ में लगातार बैठक हो रही है। क्या तैयारी भारतीय जनता पार्टी की है निकाय चुनाव को लेकर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी किसी विशेष व्यक्ति की पार्टी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी में जो भी निर्णय होता है वो सामूहिक होता है और सभी लोगों से विचार विमर्श के बाद होता है। वही तैयारी हम लोगों की चल रही है और भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हमेशा लोगों के बीच में रहता है। हम लोग हर चुनाव को महत्वपूर्ण मानते हुए तैयारी करते हैं और वही तैयारी भारतीय जनता पार्टी की इस बार भी चल रही है।
लेकिन अखिलेश यादव कह रहे हैं कि कोई काम नहीं हुआ है, निकाय चुनाव में भारतीय जनता पार्टी हारने जा रही है, ये लगातार अखिलेश यादव की तरफ से बयान दिया जा रहा है।
देखिए, UTTAR PRADESH की सम्मानित और देवतुल्य जनता का आशीर्वाद जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी को मिल रहा है, मैं कह सकता हूं कि विपक्षी दल बौखलाए हुए हैं और अखिलेश जी की सरकार सभी ने देखी है। UTTAR PRADESH ने उन्हें, UTTAR PRADESH के देवतुल्य नागरिकों ने उन्हें 2017 और 2022 में नकारा है। ये इनकी बौखलाहट है जो इस तरह का बयान वो दे रहे हैं।
लेकिन सर, जो नतीजा रहा उपचुनाव का, खतौली सीट पर bjp की हार हुई है, मैनपुरी में जो नतीजा रहा, उसके बाद एक अलग तैयारी निकाय चुनाव को लेकर bjp कर रही है।
देखिए, मैंने कहा ना कि हम लोगों के लिए हर चुनाव महत्वपूर्ण है और यदि खतौली की बात करें तो उसे हम स्वीकार करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहता हूं कि रामपुर का एक उदाहरण है कि रामपुर में लोगों ने जिस तरह से समाजवादी पार्टी और उसके नेतृत्व को नकारा है, मैं कह सकता हूं कि अब रामपुर में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ी है, निकाय चुनाव में भी उसी परचम को भारतीय जनता पार्टी लहराएगी फिर से।
लगातार अखिलेश यादव विपक्षी पार्टियों की एकजुटता की बात कह रहे हैं, थर्ड फ्रंट की बात कह रहे हैं, कह रहे हैं कि अगर सब साथ आते हैं तो समाजवादी पार्टी समर्थन देगी। इसके साथ ही केसीआर से कल अखिलेश यादव ने मुलाकात भी कर किया है। लगता है कि 2024 से पहले अगर सभी विपक्ष के नेता एक साथ आते हैं तो bjp को टक्कर विपक्षी नेता देंगे।
देखिए, ये कोई पहला प्रयास नहीं है, लेकिन निर्णय देवतुल्य जनता करती है। उन्होंने निर्णय 2014 में भी किया, 2019 में भी किया, यदि मैं देश की बात करूं, और सम्मानित जनता का आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी और देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी के साथ है।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। कैमरा पर्सन रोहित के साथ स्वाति पाठक, BHARat SAMACHar, दिल्ली।